कि हेई गाइस वल्कम बाक टो जुरो सक्ष्ट पॉइंट आज है आपकी 27 जनवरी 2020 और अब हम करने वाले हैं आपके आज की करेंट एफेर्स करने से पहले आपको एक न्यूज बता दूं कि हमारे चैनल का टेलीग्राम ग्रूप पर चुका है तो अगर आप टेलीग्राम पर आपको दो गुरूप टिखाए देंगे एक का नाम होगा डिया डियो एम्टी है 06 301 और एक होगा आपका चैनल होगा जिस पर लोगों भी लगा हुए हमारे चैनल का उस पर से फूर से 06 301 तो दोनों को जो इन कर लीजिए गा और ग्रूप में आप चैट कर सकते हैं आपको कुछ डिस्क्रिशन करना अधर स्टूटेंट से और जो आपका में चैनल है उसमें आपका सभी स्टडी में टेल और जो कंटेंट है वो सभी शेयर करता हूं ठीक है तो आज की वीडियो स्टार्ट करते हैं फर्स्ट कुशिन है आपका विच आर्टरी गन इस तो बी इंड़ियन आर्मी आफ्टर इट सक्सेस्फुल टेस्ट एट गन कैरेज फैक्टरी जबलबूर चीक है तो आपकी ऐसी कौन से आर्टरी गन है जो की आपकी इंड़ियन आर्मी में उसके सक्सेस्फुल टेस्ट के बाद गन कैरेज फैक्टरी में जो की आपका जबलबूर में स्थेत है तो इसका करेक्ट आंसर है आपका शरंग उस गन का नाम आपका शरंग है नेक्स्ट कुशिन है आपका तो आपका ऐसा कौन सा फॉर्ट इंडियन है जिसने आपका रिसीव कह है ऑस्ट्रिलिया का सबसे हाइस्ट सिविलियन हॉनर, ठीक है, मतलब यह एक अवोर्ड की तरह है, और यह सबसे बड़ा अवोर्ड जैसे इंडिया में होता है भारत रतन, उसी तरह के से ओस्ट्रिलिया का भी एक ओवर्ड है तो वो इंडिया का ऐसा कौन सा चोथा व्यक्ति है फोर्थ इंडियन बनाए वो जिसने ओर्डर ओस्ट्रिलिया का ओनर जीता है सो करेक्ट अंसर है आपका इसका किरन मजूमदर शाओ नेक्स है यापका along with the Prime Minister Modi who inaugurated the second inaugurated border checkpost at jogbani बिरत नगर तो प्राइम मिनिस्टर मोदी के साथ किसने इनागरेट करा है आपका second integrated border checkpost कहां पर जोगब बिरत नगर में, सो करेक्ट अंसर है आपका इसका K.P. Sharma Ali okay next question है आपका who is the president of All India Council of Sports so आपका All India Council of Sports का president कौन है so इसका answer है आपका VK Malhotra VK Malhotra आपके All India Council of Sports की president है next है आपका what is the theme of Minister of Commerce and Industry table 2 on Startup India at Republic Day Parade so question है आपका तो आपकी जो theme है Minister of Commerce और Industry table 2 की तो उसका आपका Startup India Republic Day Parade पे so वो क्या है ठीक है correct answer है आपका reach for the sky next है आपका सुभाज चंदरबोस जेयन्ती is celebrated on which date तो सुभाज चंदरबोस की जो जेयन्ती है birthday है वो किस दिन मनाया जाता है so correct answer है आपका option C and that is 23rd January next है आपका how many medals India won at 9th National Cup Women's Boxing Tournament in Somber, Serbia तो आपका कितने medal जीते इंडिया ने 9th National Cup Women's Boxing Tournament में Somber, Serbia में तो correct answer है आपका 6th medals next है आपका what is India's rank in Economist Intelligence Unit Democracy Index so India के आपकी क्या rank रही है Economist Intelligence Unit Democracy Index में India के आपकी 51st rank रही है ठीक है पहले आपकी इंडिया 10th प्लेस पे थी और अब 51st प्लेस पे आ गई है बहुत अच्छी बात है ये तो पता चल रहा है सब आपको छोड़ो next question है आपका which state has recently launched मुख्य मंत्री, कृष्यक, दुर्गतना, कल्यान, योजना आपकी किस state ने मुख्य मंत्री, कृष्यक, दुर्गतना, कल्यान, योजना स्टार्ट की है ये सोचने के भी जरुवत नहीं है आपको उत्रप्रदेश है इसका answer next है आपका which country took over the championship of group of 77 so आपका कौन सा ऐसा देश है जिसने championship जी दिया group of 77 की so इसका answer आपका कौना next है आपका दन first national cultivation workshop or strattening agri-logistic in Enam was organized in which city so correct answer is New Delhi next है आपका according to world employment and social outlook report of ILO in 2020 number of people registered as an employment is expected to rise to ठीक है so word की according to world employment on social outlook report के अनुसार जो कि आपकी ILO की है 2020 में number of people जिनों ने registered का unemployment में ये expected हो रहा है कि कितना बढ़ेगा so correct answer है आपका इसका 190.5 million हम और एक million में 10 लाग होते है समझे next है आपका इंडिया with which country has to sign agreement on mutual legal assistance in criminal matters so India ने किस देस्ट के साथ sign किया एक agreement किस चीज़ के लिए mutual legal assistance in criminal matters के लिए so correct answer है आपका Brazil next है आपका which of the following has become the first state to implement agricultural and leasing policy so आपकी ऐसी कौन सी first state है जिसने implement करी है अग्रिकल्चर लेंड लीजिंग पॉलिसी so correct answer है आपका इसका उत्राखंड next है आपका with which of the following Indian navy has signed MAO for sharing of offshore data so आपकी ऐसी कौन सी which of the following Indian navy so आपकी कौन सी Indian navy है जिसने sign किया है MAO किसके साथ offshore sharing offshore data share कर ठीका so correct answer है आपका उसमें option D and that is geological survey of India next है आपका India has opened its first Mahatma Gandhi convention center in which city so India ने आपका अपना first Mahatma Gandhi convention center open किया है तो वो किस country में किया है तो इसका correct answer है आपका NIGAR N-I-G-E-R next है आपका which country is to train Indian flights surgeons for Gagan Yan mission ठीक है तो आपका ऐसा कौन सी आप देश है to train Indian flight surgeons Indian flight surgeons को train करेगा Gagan Yan mission के लिए so correct answer है आपका इसमें option B France ठीक है next है आपका which country topped the world breastfeeding trends initiative list so आपका top किया है वोर्ड में किसने breastfeeding trend initiative की list में इसका correct answer है आपका option C and that is Sri Lanka next है आपका according to PwC CEO survey what is India's rank in the list of best market for global companies looking for growth abroad so according किसके PwC के CEO survey के द्वारा what is India's rank in India की क्या rank रही है इस list में of best market for global companies looking for growth abroad so correct answer है आपका fourth next है which language will be made mandatory in school by Maharashtra government तो आपके इसी कौन सी language है जो कि आपकी mandatory बना दी गई है schools में Maharashtra government Maharashtra सरकार के द्वारा so correct answer है आपका इसमें महाराथी अगर आप महाराथी में हो और school में पढ़ते हो तो महाराथी आपके लिए पक्का पक्का हो गया है एक subject so इसको learn करना सीखो जल्दी से next है आपका who has been appointed as CMD of real estate firm UNITEC so आपका CMD किसको appoint किया गया है real estate firm का जिसका नाम है आपका UNITEC so correct answer है आपका इसमें युदवीर मालेक okay guys so ये रही थे ये है थे आपके आज के 21 current affairs और हमने आज सभी कर लिये है सभी question के नीचे इसको explanation आपको दिया हुआ है PDF को आप download करना चाहते हो तो direct कि हाँ से download कर सकते हो उसी के साथ मैं group में भी direct link share कर देता हूँ या फिर मैं video share कर दूँगा जैसा भी आपको लगी बट वीडियो के नीचे आपको इसका link मिल जाएगा वहाँ सब इसको download कर सकते हूँ within 2-3 days मैं टेलिग्राम पे बहुत अच्छे से active हो जाऊँगा वहाँ पर आपको सारा का सारे study material जितना भी होगा सब वहाँ पर मिल जाया करेगा अगर अभी तक आपने टेलिग्राम ग्रूप जोइन नहीं किया है और चैनल जोइन नहीं किया है तो जाएए टेलिग्राम बे 06 study point सर्च करिए और जोइन करिए आज के लिए वीडियो में सिरफ इतना ही विए एट सेट बबाई टेक केर और अल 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 बेस्ट